नायक महसबा राजस्थान के प्रदेश उपाध ध्यक्षिवम रास्टियों को भुकता परिशित्र श्री गंगा नगर के जिला ध्यक्षि नर्सी राम नायक ने राज्य सरकार पर राज्य की बधहाली का रूप लगा है नायक ने कहा कि राज्य सरकार ने राजस्थान में आववस्थाओं और कानुन ववस्था की बधहाली का जो काम किया है उससे जनता तरस्त है और भिष्टचार और बेरुजगारों के साथ धुखा दड़ी को लेकर जनता इस सरकार को माफ नहीं करेगी नर्सी राम नायक गुरवार को राज्य की राजधानी जैपुर में थे और उन्होंने न्यूस फ्लेस से खास बातचीत में कहा कि इस बार चुना के परिणाम अप्रत्याशीत होंगे और जनता इस से बधहाली का बदला लेकी उन्होंने भारतिये जनता पार्टी की में विभिन नेता को अलग-अलग फूलों का गुलदस्ता बताया और कहा कि इसकी महक पूरे राजस्थान में महक रही है पूरे राजस्थान में हर चगह जनत रोज पहला हुआ है महके राजस्थान में जनता की बड़ी ही देनिया हो गई है ववस्ता बहुत खराब है और जनता इस कुसाशंग को उकाड़ है बस चुनाव का इंदजार में आप तरह जनता की कर पहला है आप क्या करना चाहिए इसके बारे हैं हम लोग पार्टी स्तर की बात करूं मैं बारते जनता पार्टी का एक निमिन स्कारगा गरता हूं नीचे दगातल में रहता हूं और देटा हूं बारते जनता पार्टी मानने नरेंदर वोधी जी के नेतरताओ में अतन्त ससकत रूप से काम कर रही है राजस्थान में और हम लोग राजस्थान में जितने भी हमारे नेतागान हैं सब लोग मिलके हम लोग काम कर रहे हैं अलग-अलग फूल मिलके एक गुल्दस्ता त्यार कर रहे हैं और उस उस गुल्दस्ता की मैं आने वाले चुनाव में बिल्कुल जनता के बीज में गाएगे। ऐसा मेरा खेन है। और आप कोंसे विदानसभा है को सुचे इसे साथ है। मैं अनुपगड विदानसभा चेतर से आता हूँ जो की पाकिस्तान बॉर्डर उपे हम लोग निवास करते हैं और वह एक सदूल गास्ट विजरो विदानसभा है और मैं नाएक समाज से आता हूँ। मेरे समाज के मेरी विदानस७ा में लमसं 4500 कि कमान लिए तो आप इसके रिए क्या बेस्ट वेस्ट और अपने इसके लिए क्या गुमता हूं और मैं चाहूंगा अगर मुझे मुझे दिया जाता है तो शिक्षा पर मेरा पूर्णता फोकस रहेगा इसी के साथ समाज के उठान में काम करने का माई प्रियास भी करूंगा और सर्व समाज को साथ लेके जो ये मतलब जिन जो कमिया आज तक रही है उनका सुधार करने का माई परियास पूर्णता से परिए एक जो सब्सक्राइब में समश्या थी जिमेंगा ही छोड़ो और इस पर पूर जाते हैं युगा निन्सरत्र तो कि आप जान देंगी यु देखिए मैं बात करूँ राजस्थान के अंदर पिछले चोदा साल से लंसम मोदीजी के नेतरतम हम लोग कर रहे हैं और विकास की जड़े को बहतरी बढ़ावाम लोगों ने दिया है और आप जैसे देख रहे होंगे जब से मानेने मोदीजी का नेतरतम है राजस्थान मे बेरोजगारी मिटाने के तरीके बढ़ने है और मैं बात करूँ गोंगरे सरकार की उन लोगों ने लंसम सतर साल राज किया तो सतर साल में उनका ये की नारा रहा है हमेशा बेरोजगारी मिटाएंगे गरीबी मिटाएंगे गरीबी मिटाएंगे आज भी आप लोग देख आज भी वो गरीबी मीटाने के नाम पे ही पड़पंच करते हैं और वोट वोट ओरने का प्रयास करते हैं परन्तु जनता है जनता बहुत आगे बढ़ चुकिया है अब इन डखोसलों में जनता आने वाली नहीं है और बेरोशगारी अगर भारत में खत्म हो सकती है तो उसके है पिलकुल मैं मेरे राजस्तान वास्तियों को ऐसा प्रभारिधर कर सकते और देश के उत्थान में रस्टर हिट रोपरी रखे अगर हम लोग काम करें तो इस भार देश को बहुत बढ़ी उंचाईयों पर ले जा सकते हैं देश को विश्वगुरी बनाने में आगे बढ़ सकते हैं विश्वगुरी बना के भी रहेंगे ऐसा मेरा कहना है